Hello friends, welcome to my YouTube channel agri exam cracker adda में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और फ्रेंड्स, आज आप लोग देख सकते हैं मैंने मृदा विज्ञान से टॉप थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट परीक्षा उपयोगी प्रश्न इस वीडियो में सम्मिलित किया है। ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार बार आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं और ये आपके यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी दोनों की परीक्षाओं में इस वीडियो से प्रश्न आएंगे। तो आप लोग पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें और ख़ुद को चेक भी करते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि निम्न में से कौन सा पोषक तत्व पौधों में अचल तत्व होता है? पौधों में अचल तत्व होता है। ऑप्शन देखिए आपका कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, नाइट्रोजन है, फास्फोरस है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं, आप लोग जवाब दे सकते हैं कि कौन सा इसमें जो है पौधों में अचल पोषक तत्व के रूप में होता है। तो राइट ऑप्शन कौन सा होगा? इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन फर्स्ट कैल्शियम। जिसने भी कैल्शियम का जवाब दिया था उनका आंसर बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गंधक सबसे ज़्यादा किस फैमिली की आवश्यकता होती है? गंधक का रासायनिक सूत्र यस होता है। गंधक सबसे ज़्यादा किस फैमिली की आवश्यकता होती है? इसमें दिया है दलहनी फसल फसलों यानी लेग्यूमिनेसी, ग्रेमिनी, सोलेनेसी और तिलहनी फसलें। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं, आप जल्दी से ऑप्शन देखिए, आंसर बताइए। तो बात करते हैं गंधक। गंधक सबसे ज़्यादा जो है, गंधक का काम है तरलता को बढ़ाना। तो तरलता किसमें ज़रूरत है? ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल राइट है, तिलहनी फसलों के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन नंबर। तीन नंबर में कह रहा है कि पौधे बोरान की बोरान को मुख्यतः किस रूप में ग्रहण करते हैं? पौधे जो है बोरान को मुख्यतः किस रूप में ग्रहण करते हैं? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, आप लोग ऑप्शन देख सकते हैं। ऑप्शन देखने के बाद आप उत्तर दे सकते हैं। पौधे बोरान को मुख्यतः किस रूप में ग्रहण करते हैं? इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो राइट ऑप्शन है four number S three B O three. पौधे बोरान को हमेशा S three B O three के रूप में जो है ग्रहण करते हैं। आप लोग बिल्कुल रट लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है चार नंबर कि जब पौधे में लोहा तत्व की मात्रा डैश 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 पीपीएम से कम होती है तो पौधों में इसके कमी के लक्षण प्रकट होते हैं। कितने जो है पीपीएम से कम होता है लोहा, तब जो है उसमें लोहे कमी के लक्षण होते हैं। वैसे लोहे का जो रासायनिक सूत्र है वो एफ ई है, आप लोग बिल्कुल याद कर लीजिएगा। तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, thirty P P M, forty P P M, fifty P P M और हंड्रेड पीपीएम। राइट ऑप्शन जो होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका थर्ड नंबर फिफ्टी पीपीएम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो भी थ्री ऑप्शन बताया होगा उसका राइट बिल्कुल सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच नंबर कि लौह तत्व की कमी मुख्यतः तब प्रदर्शित होती है जब फसलों को उगाते हैं। लौह तत्व की कमी मुख्यतः तब प्रदर्शित होती है जब फसलों को उगाते हैं किस प्रकार के भूमि में। ऑप्शन फर्स्ट है चूना युक्त या क्षारीय भूमि में, सेकंड है लवणीय भूमि में, थर्ड है अम्लीय भूमि में और फोर्थ है उदासीन भूमि में। तो राइट ऑप्शन इसका जो होगा वो होगा ऑप्शन फर्स्ट, चूना युक्त या क्षारीय भूमि में। चलिए प्रश्न नंबर सिक्स देखते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि लौह तत्व किस एंजाइम का मुख्य घटक है। लौह तत्व किस एंजाइम का मुख्य घटक है? लोहे का रासायनिक सूत्र मैंने बता दिया एफ ई, आप याद कर लीजिएगा, ये भी पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। ऑप्शन देख लेते हैं, पहला है नाइट्रोजिनेज, दूसरा है नाइट्रेट रिडक्टेज, तीसरा है नाइट्राइट रिडक्टेज और चौथा है उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर फोर है, उपरोक्त सभी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है सात नंबर की कपास में क्रिंकल लीफ किसके कारण होती है? कपास में क्रिंकल लीफ किसके कारण होती है? ऑप्शन में है लोहा, जिंक, मैग्नीज, कॉपर। बता दें आपको रासायनिक सूत्र, लोहे का एफ ई, जिंक का जेड एन, मैग्नीज का एम एन और कॉपर का सी ओ। बिल्कुल याद कर लीजिएगा सारे रासायनिक सूत्र। तो राइट ऑप्शन जो होगा इसका वो राइट ऑप्शन है थ्री नंबर मैग्नीज। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर आठ कि पौधों में जिंक की कमी के लक्षण दिखाई देती है जब संरंध्रता से कम होती है। कितनी संरंध्रता से कम होती है? छः पीपीएम, तीस पीपीएम, चालीस पीपीएम या साठ पीपीएम। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो है ऑप्शन नंबर दो, तीस पीपीएम। जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर दो को चुना था उनका बिल्कुल राइट है, बाकी सब लोगों का गलत है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है नौ नंबर की मॉलिबेडनम एक घटक है। किसका घटक है? मॉलिबेडनम एक घटक है, किसका घटक है? ऑप्शन है यूरिएज, ऑप्शन सेकंड है नाइट्रोजिनेज, ऑप्शन थर्ड है नाइट्रेट रिडक्टेज, ऑप्शन फोर है नाइट्रोजिनेज तथा नाइट्रेट रिडक्टेज दोनों का। तो बात करते हैं मॉलिबेडनम एक घटक है, तो मॉलिबेडनम एक घटक है, राइट आंसर होगा फोर नंबर नाइट्रोजिनेज तथा नाइट्रो रिडक्टेज का। जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर फोर को राइट चुना था उनका बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दस नंबर की मृदा में किसका स्तर बढ़ाकर बाजरा में डाउनी मिल्ड्यू नियंत्रण किया जाता है? मृदा में किसका स्तर बढ़ाकर डाउनी मिल्ड्यू नियंत्रण किया जा सकता है? ऑप्शन है calcium, copper, chloride, molybdenum. Right option क्या होगा मित्रों? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। राइट ऑप्शन होगा इसका थ्री नंबर। जिन्होंने थ्री क्लोराइड यानी सी एल का ऑप्शन नंबर थ्री लगाया था उनका सबका सही है, बाकी गलत है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ग्यारह है कि क्लोराइड आयन युक्त उर्वरक किस फसल के लिए अनुकूल नहीं है? क्लोराइड आयन युक्त उर्वरक किस फसल के लिए अनुकूल नहीं है? ऑप्शन में देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है गन्ना, दूसरा आलू, तीसरा गेहूं, चौथा अरहर। तो बात करते हैं क्लोराइड आयन युक्त उर्वरक किस फसल के अनुकूल नहीं है। इसका राइट ऑप्शन होगा दो नंबर, आलू। आलू के लिए अनुकूल नहीं है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न बारह नंबर है, स्टेम मिलोनोसिस नामक बीमारी गेहूं में किसकी कमी से प्रकट होती है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। बात करते हैं स्टेम मेलोनोसिस का, जो नामक बीमारी है गेहूं में किसकी कमी के कारण प्रकट होती है? ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए, मैग्नीज, कॉपर, जिंक, सिलिका। तो बात करते हैं स्टेम मेलोनोसिस का, तो ये जो है आपका कॉपर के कारण होती है। ऑप्शन दो बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि कौन सा तत्व यूरिएज एंजाइम का धात्विक घटक है? कौन सा तत्व यूरिएज एंजाइम का धात्विक घटक है? ऑप्शन है सिलिकॉन, सोडियम, मोलिब्डेनम और निकिल। प्रश्न नंबर तेरह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि कौन सा तत्व यूरिएज एंजाइम का धात्विक घटक है? इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? इसका राइट ऑप्शन है फोर नंबर, निकिल। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर चौदह है कि यूरिया में बाई यूरेट की मात्रा कितनी होती है? यूरिया में बाई यूरेट की मात्रा कितनी होती है? ऑप्शन देख लीजिए आप लोग, फिर बताइए क्या राइट आंसर हो सकता है इसका। बात करते हैं यूरिया में बाई यूरेट की मात्रा कितनी प्रतिशत होती है, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा फोर नंबर वन पॉइंट फाइव प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। इतना तो सब होता है लेकिन नहीं होती है, वन पॉइंट फाइव प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। यूरिया में बाई यूरेट की मात्रा one percent one point five प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए।
नेक्स्ट प्रश्न है कि पिट मृदा की क्या विशेषता होती है? पिट मृदा की क्या विशेषता होती है? पिट मृदा का जो पीएच मान होता है मित्रों वो साढ़े तीन होता है, साढ़े तीन से कम होता है। आप लोग देख सकते हैं कि पीएच मान जो होता है वो सात होता है उदासीन। हम ऊपर की तरफ बढ़ेंगे और नीचे की तरफ बढ़ेंगे। नीचे अगर बढ़ते हैं तो बात होती है अम्लीय मृदा की, ऊपर बढ़ते हैं तो बात होती है क्षारीय मृदा की। हम साढ़े तीन पीएच मान बता रहे हैं, यानी अम्लीय मृदा की बात हो रही है यहाँ पे। पिट मृदा जो है एक अम्लीय मृदा है, लेकिन किस प्रकार का है, क्या विशेषता होती है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं, जल्दी से पढ़कर आप राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, काली भारी और अम्लीय मृदा। काली भारी और अम्लीय मृदा जो है पिट मृदा होती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सोलह, डीएपी में फास्फोरस की मात्रा कितनी होती है? डीएपी में डाई अमोनियम फॉस्फेट में फास्फोरस की मात्रा कितनी होती है? डाई अमोनियम फॉस्फेट यानी इसमें डबल चीज मिलता है, इसमें जो है आपका नाइट्रोजन और फास्फोरस दोनों मिलता है। इसमें फास्फोरस की मात्रा पूछी जा रही है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं। मैंने उर्वरक फर्टिलाइजर पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो बनाया हूं, अपने चैनल पर अपलोड किया हूं। उसमें आप जितने भी उर्वरक हैं, फर्टिलाइजर हैं, सब में कितना प्रतिशत क्या मिलता है उसके बारे में मैं उस वीडियो में बताया हूं। उसका लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग पूरा उर्वरक के बारे में पढ़ सकते हैं। तो बात करते हैं डीएपी में फास्फोरस की मात्रा। नाइट्रोजन की मात्रा 18% होता है और फास्फोरस की मात्रा जो होता है वो 46% होता है। Right option three number. Next है, पहाड़ी मृदा साधारणतया होती है। पहाड़ी मृदा किस प्रकार की होती है? चार ऑप्शन है, अम्लीय, क्षारीय, उदासीन, लवणीय। तो पहाड़ी मृदा, पहाड़ी का मतलब जहाँ पे वर्षा ज़्यादा होता है, वर्षा ज़्यादा होता है तो वर्षा जहाँ ज़्यादा होता है वहाँ किस प्रकार की मिट्टी होती है? तो वहाँ स्वाभाविक है मिट्टी अम्लीय होगी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 18 कि मुख्य सतही संस्तर को किस नाम से जाना जाता है? मुख्य सतही संस्तर को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है अनुवांशिक संस्तर, पेंडोस, एपीपेंडोस, एंडोपेंडोस। तो बात करते हैं मुख्य सतही संस्तर को किस नाम से जाना जाता है। राइट ऑप्शन होगा थ्री नंबर, एपीपेंडोस के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि जल धारण क्षमता सबसे ज्यादा किसकी होती है? जल धारण क्षमता सबसे ज्यादा किसकी होती है? Clay loam, sandy clay loam, silty clay loam या लोम। राइट ऑप्शन क्या होगा इसका?
तो बात करते हैं जल धारण क्षमता सबसे ज़्यादा किसकी होती है, तो क्ले लोम की होती है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न ट्वेंटी नंबर बहुत ही महत्वपूर्ण है कि कोलाइडल क्ले का आकार कितना होगा। कोलाइडल क्ले का आकार कितना होगा? ऑप्शन दिया गया है 0.2 millimetre, 0.02 millimetre, 0.002 millimetre, 0.0002 millimetre. तो कोलाइडल क्ले के बारे में पूछा जा रहा है। कोलाइडल क्ले का आकार जो होगा वो ऑप्शन नंबर फोर है, 0.002 मिलीमीटर। अगर क्ले का पूछा जाता तो ऑप्शन नंबर थ्री होता। यहाँ कोलाइडल क्ले के बारे में पूछा जा रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है ट्वेंटी वन कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए उपयुक्त पीएच होता है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए उपयुक्त पीएच होता है, कितना होता है? ऑप्शन चार है, साढ़े छः, साढ़े सात, साढ़े आठ, साढ़े नौ। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक बार फिर से जान लीजिए। नाइट्रोजन स्थिरीकरण दलहनी फसलों में होता है। दलहनी फसलों की जड़ों में गांठें पाई जाती हैं जिसमें राइजोबियम नामक जीवाणु होता है। राइजोबियम का कार्य होता है कि नाइट्रोजन को वायुमंडल से स्थिरीकरण करता है, वो पृथ्वी में लाता है, मिट्टी में लाता है और नेक्स्ट फसल के लिए नाइट्रोजन की मात्रा उसमें रहती है। इसीलिए जितनी भी दलहनी फसलें हैं उसमें नाइट्रोजन की मात्रा कम डाली जाती है क्योंकि नाइट्रोजन का स्थिरीकरण ये खुद करते हैं। अब बात है कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए उपयुक्त पीएच मान क्या होगा, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर थ्री है, साढ़े आठ, एट पॉइंट फाइव। जिन्होंने भी थ्री नंबर राइट कमेंट्स किया था उसका बढ़िया है, वो राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईस नंबर कि नाइट्रोजन का अधिकतम स्थिरीकरण होता है जब कितने प्रतिशत ऑक्सीजन में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण अधिकतम होता है। बहुत ही महत्वपूर्ण है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं, ten percent, twenty percent, thirty percent, forty percent. तो बात करते हैं कि नाइट्रोजन का अधिकतम स्थिरीकरण होता है जब जब ऑक्सीजन ट्वेंटी परसेंट होता है। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ट्वेंटी थ्री, विस्फोट उर्वरक के नाम से जाना जाता है। विस्फोट उर्वरक के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन चार है aqua ammonia, ammonium nitrate, potassium nitrate, ammonium chloride. बात करते हैं विस्फोट उर्वरक के नाम से जाना जाता है तो ऑप्शन नंबर टू राइट होगा, अमोनियम नाइट्रेट।
नेक्स्ट है, पाइराइट का रासायनिक सूत्र क्या है? पाइराइट का रासायनिक सूत्र क्या है? तो बात करते हैं, पाइराइट का रासायनिक सूत्र का नाम है F E S two, option number four बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है, कितने प्रतिशत से अधिक वायुरंध्र पानी से भर जाते हैं तो पौधे की वृद्धि रुक जाती है? कितने प्रतिशत से अधिक वायुरंध्र यानी जो रंध्र होते हैं मिट्टी में पानी से भर जाते हैं तो पौधे की वृद्धि रुक जाती है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं। राइट ऑप्शन क्या होगा? इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, पचास से साठ प्रतिशत। जब वायुरंध्र पचास से साठ प्रतिशत पानी भर जाता है तो पौधे की वृद्धि रुक जाती है। नेक्स्ट का क्वेश्चन है कि मृदा रंग के निर्धारण में क्रोमा क्या प्रदर्शित करता है? प्रबल तरंग किरणें, रंग का हल्कापन व गहरापन, रंग की शुद्धता व सांद्रता, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बात करते हैं कि मृदा में निर्धारित क्रोमा, क्रोमा क्या प्रदर्शित करता है? तो क्रोमा प्रदर्शित करता है ऑप्शन थ्री है रंग की शुद्धता व सांद्रता। नेक्स्ट है ट्वेंटी सेवन, मृदा में किस तत्व की मात्रा सबसे अधिक होती है? मृदा में किस तत्व की मात्रा सबसे अधिक होती है? आयरन, ऑक्सीजन, एल्युमिनियम, सिलिकॉन। मृदा में, मृदा की सतह पे जो मिट्टी होता है उसमें सबसे अधिक किसकी मात्रा होती है? तो उसमें सबसे अधिक मात्रा होती है ऑक्सीजन की। ऑप्शन टू बिल्कुल राइट है, ऑक्सीजन। नेक्स्ट है कि मृदा में लगभग कितनी प्रतिशत, सॉरी, मृदा में लगभग कितनी प्रतिशत सिलिका होती है? मृदा में लगभग कितनी प्रतिशत सिलिका होती है? ऑप्शन है twenty four percent, twenty seven percent, thirty one percent, thirty five percent. मृदा में लगभग कितनी प्रतिशत सिलिका होती है? इसका राइट ऑप्शन है टू नंबर, ट्वेंटी सेवन परसेंट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी नाइन, पानी पौधे का मुख्य पोषक तत्व है, कथन किसका है? पानी पौधे का मुख्य पोषक तत्व है, यह कथन किसका है, किस वैज्ञानिक का है? इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? इसका राइट ऑप्शन है थ्री नंबर, फ्रांसिस बेकिन ने। फ्रांसिस बेकिन का कथन है कि पानी पौधे का मुख्य पोषक तत्व है। और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि वनस्पति का मुख्य आधार पानी नहीं है बल्कि साल्ट पीटर है, के एन ओ थ्री सुझाव किसका है? बहुत ही महत्वपूर्ण है कि वनस्पति का मुख्य आधार पानी नहीं बल्कि साल्ट पीटर है। ये किसने सुझाव दिया था, किसका सुझाव है ये?
वनस्पति का मुख्य आधार पानी नहीं बल्कि साल्ट पीटर है, ये किसका सुझाव है, किस वैज्ञानिक का सुझाव है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। राइट ऑप्शन क्या होगा? तो इसका राइट ऑप्शन है option number first J R Glauber. J R Glauber ने कहा है कि वनस्पति का मुख्य आधार पानी नहीं बल्कि साल्ट पीटर है, इन्होंने सुझाव दिया था। तो ये रहे मित्रों टॉप थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट परीक्षा उपयोगी प्रश्न। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much, thanks for watching my video.